तो नेहा जी किचन में थी और मैं किचन के बगल वाले कमरे में बिना पिए पिए जैसा घूम रहा था। तभी मुझे मेरी मम्मी के आने की आवाज़ आई जो छोटे भीम को लेकर बाहर घुमाने गई थी। तो मैंने सोच लिया कि मम्मी के दरवाजे के अंदर आते ही मैं उनको डराऊँगा और जैसे वो दरवाजे के अंदर आई वैसे ही तो दोस्तों छोटे भीम के इस क्यूट क्यूट चेहरे को देखते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का ये नया vlog. अब दोपहर का समय हो रहा था, मैं काली काली टी शर्ट पहने हुए बैठा हुआ हूँ और वो इसलिए क्योंकि नेहा जी थोड़ी देर पहले मुझे बाजार लेके गई थी और बाजार से कुछ सामान लेके आई थी और उसे दिखा रही थी सबको। सब में शामिल थी मेरी मम्मी जो बैठ के देख रही थी, छोटा भीम जो लेट के और सोते हुए देख रहा था। तो नेहा जी से और मुझसे एक गड़बड़ हो गई थी और वो गड़बड़ ये थी कि नेहा जी लाई थी एक बैग, बैग को बैग समझ के लाई थी ताकि उसके अंदर वो ब्रश और जीबी वगैरह रख सके। पर दिक्कत ये थी कि वो बैग केवल बैग नहीं था, उस बैग के अंदर टिफिन भी थे। और ये बात मुझे और नेहा जी को घर में पहुंच के पता चली। खैर तो मैं वहां से उठा और दूसरे कमरे की तरफ जाने लगा क्योंकि नेहा जी की बुराई उनके सामने बैठ के तो कर नहीं सकता था।
तो आप लोगों ने देखा कि नेहा के पास कितना ज़्यादा दिमाग है। उसने वहाँ पे विशाल मेगा मार्ट में जब वो बैग उठाया ना, तभी बोला था कि मैं इसमें जी भी मंजन ब्रश रखूँगी कि अच्छा लगेगा। मैं समझ गया था कि कुछ ना कुछ तो होता है, पता था मुझे कि टिफ़िन हो सकता है, पर मैंने ध्यान नहीं दिया। यहाँ आते ही सारा ध्यान अपने आप चला गया जब उसने उसको खोला तो।
अब देखिए दोपहर का समय तो था ही, बारह बज के पाँच मिनट हो रहे थे, खाने का समय भी था। तो मेरा पेट चिल्ला चिल्ला के मुझसे बोल रहा था कि भैया कुछ चावल रोटी वगैरह नीचे गिरा दीजिए, नहीं तो खाली पेट गूंजता है। तो मैंने नेहा से खाना मांगा, खाना खा के मैं चला गया ऑफिस, और ऑफिस से जब वापस घर आया तो शाम का समय हो रहा था, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं गुड मॉर्निंग बोलूँ कि गुड इवनिंग।
गुड मॉर नहीं नहीं गुड इवनिंग। तो गुड गुड इवनिंग दोस्तों, टाइम हो रहा लगभग सात बज के पंद्रह मिनट का। अगर वीडियो एंड करना होता तो मुझे गुड नाइट बोलना पड़ता, मतलब शाम का समय है, रात का समय है, दोनों ही समय का मिक्सर समय है। मम्मी गई हुई हैं पास में ही कहीं छोटे भीम को लेकर। मैं अभी बाज़ार से आया हूँ, मैं ऑफिस से भी आया हूँ, बाज़ार से भी आया हूँ घर लौट के। हमारी नेहा जी हैं, वो आज जो डब्बे लाई हैं वो डब्बे में कुछ डाल वाल रही हैं शायद।
शायद नहीं भैया, कंफर्म। तो उन्होंने काफी डब्बों में काफी चीजें रख दी थी। इन दो डब्बों में से एक डब्बे में मूंगफली रखी हुई थी और दूसरे डब्बे में सफेद सफेद नमक फली,
दूसरे में नमक भर दिया है। और क्या है कि थोड़ी देर पहले इन्होंने मुझे फ़ोन किया था, तो मैंने इनका फ़ोन जानबूझ के नहीं उठाया, तो पूछ रही थी कि क्यों नहीं उठाया मेरा फ़ोन, है ना, पूछ रही थी।
हाँ पूछ रही थी और उसका जवाब भी चाहिए।
उसका जवाब चाहिए। तो उसका जवाब ये है कि हम मित्र कुछ बैठ के इम्पोर्टेंट चर्चा कर रहे थे, कुछ अच्छी चर्चाएं हो रही थी, तो मैंने सोचा कि अच्छी चर्चा के बीच में क्यों लड़ाई झगड़ा हो, इसलिए मैंने नेहा का फ़ोन नहीं उठाया।
तुम मुझसे दूर रहो, नहीं तो मूंगफली के साथ साथ तुमको भी डिब्बे में भर दूंगी। भैया इसलिए तो मैं वहां से खिसक के बगल वाले कमरे में आ गया।
तो मैं भी हाथ पाँव धो के आया हूँ। मम्मी मोहल्ले में गई छोटे भीम को लेके, वो आ जाएँ उसके दर्शन कर लें। उसके बाद मैं लिखूँगा कल एक वीडियो बनाना छोटा सा फेसबुक के लिए, मतलब वही जो फेसबुक में मैं वीडियो बना के डालता हूँ। और आप लोग बोलते हैं कि मैं डेली व्लॉगिंग करूँ तो मैं कोशिश करूँगा, कोशिश I will try my best. Dubbing plus मुँह से टॉकिंग दोनों एक साथ मिलाऊंगा। तो फिलहाल जो डब्बे वब्बे लाए थे आज, उसमें सब नेहा ने भर के रख दिया है। अब वो झाड़ू लगा रही है, थोड़ी देर में खाना बनाने लगेगी और उसके बाद जब सब कुछ हो जाएगा तो उससे थोड़ा सा, उसके बाद थोड़ा सा मुझसे लड़ेगी, उसके बाद फिर खाना खाएंगे, क्योंकि लड़ने के बाद फिर खाना बाद ही तो खाना पचता है।
इसके बाद मैंने सोचा कि फ्रिज खोल के देखते हैं और देखते हैं उसमें क्या क्या रखा हुआ है। तो उसमें तो सोने के अंडे रखे हुए थे। अरे जिस हिसाब से टमाटर के दाम हैं वो सोने के अंडे ही हैं।
हाँ, ये नेहा के जन्मदिन पे किसी ने दिया था तो रखी हुई है, वो ने मुझे नहीं खाना, तुम खा लो। तो टमाटर नहीं है, सोने की अंगूठियाँ हैं। और क्या कहती है, बंद क्यों कर रही है, लिखने दो।
और मैंने फ्रिज को जब दोबारा खोल के देखा तो उसमें आधा किलो आलूआ रखी हुई थी। आलूआ नहीं आलू, और साथ ही दो लौकियां तलवारों की तरह पड़ी थी। दोपहर का कुछ खाना भी बचा हुआ था। फिर जब मैंने फ्रिज का ऊपर वाला हिस्सा खोल के देखा तो भाई साहब जिस फ्रिज में शिमला मिर्च रखी जाती है उसमें शिमला की तरह बर्फ जमी हुई थी।
तो मम्मी आ जाए फिर आपको मम्मी से मिलाते हैं, छोटे भीम से भी।
ओए तब तक एक अंगड़ाई ले ले। जी तो अंगड़ाई लेने के बाद नेहा जी ने मुझे एक छोटा सा काम दिया। काम ये था कि पहले डब्बे को उठाना था और उसके बाद
बस डब्बा इधर रखो।
और डब्बा वापस रखने के बाद मैंने सोचा कि आज का मेन्यू जान लेते हैं।
और आज सब्जी क्या बनाओगी खाना? हम्म?
वही सोच रही हूँ क्या बनाऊँ। मम्मी
सवा सात बज गया, सवा सात बजे अभी सोच रही हो।
मम्मी आ जाए तो फिर बताएं क्या की सब्जी बनाऊँ।
और कल मैं कुछ पोहा वगैरह लेके आया था, तो ये मैंने पतला वाला पोहा ले आया, मतलब जो सूखा बनाते हैं। तो नेहा ने उसको सुबह बनाया तो पूरा जल्दी घुल गया, फ्रिज में रखा है।
उसी में रखा फ्रिज में।
और जबकि मुझे लाना था वो वाला जो थोड़ा मोटा टाइप में होता है।
वो तलने वाला पोहा सूखा।
हाँ, तो यह गलती हो जाती है। अब मैं घर वाली तो हूँ नहीं, घर का मालिक हूँ।
जब जाना है हाँ तो इसीलिए बोलते हैं ना कि
घर के मालिक को थोड़ी पता होता है। तो पहले बताना चाहिए था ना कि मोटा वाला पोहा लेके आना।
जब पता नहीं रहता तो उसको लेके जाना चाहिए ना जिसको पता है।
जिसको पता रहता उसको लेके जाना चाहिए। क्या है ना, उसको लेके जाना तो जो सामान चाहिए उसके अलावा बहुत सारा सामान आता है।
जरूरत का आता है, फेंकने के लिए नहीं लाती। घर में जरूरत आपको पता है कि घर में क्या क्या चीजें
घर <laughs> जरूरत तो इतनी है कि तुम अंबानी जी के पूरे मार्केट ही खाली कर दोगी। और क्या है दोस्तों की पिछले कुछ दिनों से, मैं पिछले कुछ दिनों से क्या, कल परसों से ही मैं चना फुला रहा हूँ अपने लिए। पहले मैं खाता था, बीच में छोड़ दिए, अब फिर से शुरू कर रहा हूँ। ये कल फुलाया था शाम को, अब इसका पानी खाली कर दिया था सुबह, तो अभी देखिए अंकुरित हो रहे हैं। अब मैं इसमें आज चने फुला दूंगा, कल छूटे रहेंगे तो परसों इनको खाऊंगा। तो ये प्रोसेस है, दो गिलास में फुलाने पड़ेंगे।
तो दूसरी क्लास में चने फुलाने के लिए मैं उस जगह पर गया जहां पर चने पहले रखे हुए थे, लेकिन नेहा जी ने उनको उठाकर कहीं और रख दिया था। तो मैंने उनसे कहा कि चलिए चने निकाल कर दीजिए। तो जब तक वो चने निकाल रही थी मुझे पिछले दिन की एक बात याद आ गई।
और क्या है कि अभी कल नेहा को मैं पार्लर लेके गया था, पार्लर नहीं डॉक्टर, डॉक्टर के यहाँ लेके गया था।
जाना।
इसके यहाँ कुछ मस्से वस्से थे, वो जो बाकी सब तो ठीक हो गए, तो ये उसने ऐसे जला दिए थोड़े थोड़े बोले तीन चार दिन में ठीक हो जाएँगे।
और अगर नहीं ठीक हुए तो लूडो के नंबरों की तरह दिखेंगे नेहा के गाल में।
मम्मी आ गई लगता है।
जी तो मुझे मेरी मम्मी के आने की आवाज़ आई, क्योंकि वो रास्ते पर chhote bheem को खिलाते हुए आ रही थी। तो मैंने सोचा क्यों ना अपनी मम्मी को थोड़ा सा डरा के देखता हूँ। तो आप लोगों ने वो तो शुरू में देख ही लिया है कि क्या हुआ था। तो मेरे डराते ही मेरी मम्मी जैसे डरी थी ना, वो देख के मुझे लगा कि मैं कुछ बनूं ना बनूं ज़िंदगी में, लेकिन एक कामयाब भूत ज़रूर बन सकता हूँ।
कहाँ गए थे? आ जाओ कूलर वाले कमरे में तालो। कूलर वाले कमरे में तालो। तूलर तालू ताल दो। ये तूलर तालू हो गया।
तो दोस्तों तुलल तो तालू तनने के बाद ये उस तमले ते थितत दया, क्योंकि उसको अभी तने फुलाने बाकी थे ना। हाँ मुझे अभी चने फुलाने बाकी थे और नेहा ने चने के डब्बे का ढक्कन खोल के भी रख दिया था। तो मैंने ग्लास रखी और चने लेने लगा।
तो इतने चने के ऊपर मैं इससे ज़्यादा पानी डालूँगा और फिर कल सुबह वो लगभग आधे गिलास से ज़्यादा हो जाएँगे, एक गिलास के लगभग।
अच्छा दोस्तों, मैं सोच रहा था कि जिस तरीके से ग्लास में चने डालने के बाद उसके ऊपर पानी भरने से एक रात में ही चने पूरी ग्लास में हो जाते हैं, उसी तरीके से अगर ग्लास में सोने चांदी की अंगूठियां रख दो आधी ग्लास और उसमें चना डाल दो तो पूरी ग्लास हो जाती, तो कितना मजा आता ना।
धैर्य धैर्य न चुकाल दो।
और धैर्य को अब कुछ कुछ बातें समझ में आने लगी, जैसे कि पहली बात कि उसका पिता एक महान इंसान है, और दूसरी बात कि जब कोई कहे नच्चू काल दो तो क्या करना है।
न चुकाल दो। हमारा बेटा डांस इंडिया डांस में जाएगा एक दिन। न चुकाल दो।
अरे यार हमको खिलौना बना लिया है। जब चाहे हो गया नच्चू कर लो नच्चू कर लो।
अब मैं धैर्य से और धैर्य मुझसे बातें कर ही रहे थे कि तभी अचानक चल रहा कूलर पानी बाहर फेंकने लगा। मुझे समझ में नहीं आया कि भैया हुआ क्या कूलर को।
गुटखा खा के थूकने क्यों लगा? अरे कूलर ने गुटखा खा लिया, थूक रहा है। न चुकाल दो।
नहीं अब बसंती के पाँव नहीं नाचेंगे।